Hello everyone, welcome back to our channel UNIV PREP HUB. अगर आपने हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं काफ़ी टाइम से तो आपने देखा होगा कि हम इसके अलावा भी लाइव सेशंस करवा रहे हैं और साथ ही हमने एक Telegram group भी बनाया हुआ है जिसमें वो सारे पीडीएफ्स हम आपको सेंड करते हैं। साथ ही हमारे पास कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स भी हैं जिसके लिए आपको हमें पे करना होगा ओनली 399 रुपीज़। ये MCQ based P PDF होगा जिसमें हम करंट अफेयर्स, पॉलिटी और स्टैटिक जीके कवर करेंगे। आप पे कर सकते हैं हमें इस स्कैनर के थ्रू या फिर इस पेटीएम नंबर के थ्रू। अगर आपने हमें पे किया है तो आप हमें ये पेमेंट स्क्रीनशॉट ज़रूर भेजें और इस नंबर पे हमें WhatsApp करें <clears throat> वो स्क्रीनशॉट, हम आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड करवाएंगे। तो अभी के लिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के लिए पहला क्वेश्चन है, by defeating which team Indian women's team has won their first ever Asia team championship title at Setia City Convention Centre in Shah Alam, Malaysia. <clears throat> तो कल इसके हमने न्यूज़ कवर की थी कि इंडियन वुमेंस टीम ने first ever Asia team championship title जीता है जो कि सेतिया कन्वें सिटी कन्वेंशन सेंटर में हो रहा है। ये कहाँ है? ये शाह आलम में है, मलेशिया में। लेकिन इंडिया ने हराया किसे? ऑप्शन हैं A Thailand, B Bhutan, C Nepal, D Bangladesh. Correct answer है कि इंडिया ने थाईलैंड को हराया है इसमें, यानी कि ये थाईलैंड। ये मैं इसलिए क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ क्योंकि फर्स्ट एवर आ रहा है। अगर आपको कभी ऐसा लगे कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो क्या हो सकते हैं, तो जिसमें भी वर्ल्ड का फर्स्ट आ रहा हो, इंडिया का फर्स्ट आ रहा हो, कोई भी तरह का फर्स्ट आ रहा हो, वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इम्पॉर्टेंट नहीं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्री का फोकट का नंबर आपको वहाँ से मिल सकता है क्योंकि वो क्वेश्चन किसी ना किसी आपके क्वेश्चन पेपर में आपको मिल ही जाएगा, इसीलिए ये ज़रूरी है। और कभी-कभी क्वेश्चन पुटअप करता है, जैसे कि मैं पहले भी एग्जांपल दे चुकी हूँ कि क्वेश्चन पुटअप करता है न्यूज़ का, करंट न्यूज़ जो भी रिलेटेड होती है, लेकिन उसका क्वेश्चन कुछ और पूछ लेता है कि उनकी कैपिटल क्या है, करेंसी क्या है। तो इसीलिए यहाँ पे दिए सारे ऑप्शंस के लिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ। थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक, करेंसी चलती है बाट। भूटान की कैपिटल है थिम्फू, करेंसी चलती है गुलत्रम। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, करेंसी चलती है नेपालीज रुपी। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी चलती है बांग्लादेशी टाका। ढाका टाका बहुत इजी है। नेपाल काठमांडू में क्योंकि अक्सर आप अर्थक्वेक की न्यूज़ सुनते हो वो नेपाल काठमांडू से ही होती है और वहाँ चलता है नेपालीज रुपी, रुपी तो सेम ही है तो बस नेपालीज लगाना है। भूटान की हाँ कैपिटल और करेंसी आपको याद करनी हो सकती है। थाईलैंड की कैपिटल ऑलमोस्ट सबको पता होती है, बैंकॉक है और करेंसी बाट है।
तो ये याद करने में इजी है। आगे अब आज की न्यूज़ की तरफ चलते हैं। Africa's first green game summit to be held in Nairobi. अब यहाँ पे इंडिया या वर्ल्ड का फर्स्ट नहीं, यहाँ पे क्या है, Africa's first green game summit. Africa में एक ग्रीन गेम समिट हो रहा है जिसका फर्स्ट एडिशन है ये, और वो हो रहा है नैरोबी में। नैरोबी कहाँ है? नैरोबी वो हो रहा है नैरोबी में। नैरोबी कहाँ है? नैरोबी है केन्या में। केन्या एक अफ्रीकन कंट्री है जिसका कैपिटल नैरोबी है, तो वो नैरोबी यहाँ पे लिखा है। आइए जानते हैं समिट के बारे में। The summit will take place just before the sixth session of the UN Environment Assembly at the UN Environment Programme headquarters at Nairobi. तो ये समिट कब होगा? ये होगा यूएन एनवायरनमेंट असेंबली जिसका सिक्स सेशन होने वाला है यूएन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का में, जो कि जिसका हेडक्वार्टर यानी कि यूएनईपी का हेडक्वार्टर नैरोबी है, इसीलिए ये उससे जस्ट पहले होगा। समिट का एम क्या है? Summit aims to harness the power of gaming to meet the needs of environmental sustainability. Summit का एम जो है कि वो ऐसा पावर ऑफ गेमिंग चाहता है कि वो इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी आजकल बहुत चल रही है। इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी आजकल हर ऑब्जेक्टिव हर एम में आपको मिलेगी, तो इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी चाहिए गेमिंग के थ्रू, ये इनका एम है simple. Nairobi is the capital of Kenya, जैसे कि मैंने बताया। करेंसी है यहाँ पे Kenyan shilling, Kenyan shilling. President का नाम है इनके उहुरू केन्याता। <clears throat> आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। आज मोस्टली इंटरनेशनल न्यूज़ ज़्यादा है। Finland's presidential election won by ex prime minister Alexander Stubb. Alexander Stubb क्या फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं 2014 के अराउंड। तो ये इन्होंने अब इस बार प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत लिया है। इन्होंने ये बिलोंग करते हैं centre right nationalist coalition party से, और इन्होंने डिफीट किया है लिबरल ग्रीन पार्टी के मेंबर पेका हेविस्टो को। पेका हेविस्टो कौन बने हैं नए प्रेसिडेंट? अलेक्जेंडर स्टब, जो कि centre right national coalition party से हैं। इन्होंने हराया है पेका हाविस्टो को, जो कि लिबरल ग्रीन पार्टी से हैं। Finland Alexander Stubb ex prime minister भी रह चुके हैं फिनलैंड की। फिनलैंड की कैपिटल की बात करें तो वो हेलसिंकी है और करेंसी चलती है यूरो। नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं।
Hungarian President Novak resigns over sex abuse case pardon. Hungarian President Novak ने रिजिग्नेशन दे दिया है अपने प्रेसिडेंशियल पद से, यानी कि राष्ट्रपति के पद से, क्योंकि एक माफ़ीनामे की तरह जो एक सेक्स अब्यूज़ केस में उनको आ, कि हुआ था उसके रिलेटेड। आइए आगे जानते हैं। हंगेरियन प्रेसिडेंट कैटलिन नोवाक, इनका पूरा नाम है, resigned after coming under mounting pressure for pardoning a man convicted for helping to cover up sexual abuse in a children's home. इन्होंने इन्होंने एक आदमी को माफ़ कर दिया था जो क्राइम किया था उसने, वो था सेक्सुअल अब्यूज़ का, एक बच्चों के घर में या फिर जो भी ऑर्फनेज होम जैसे कह सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने माफ़ कर दिया था और उसकी माफ़ी के लिए, माफ़ करने के लिए उन्होंने अभी रिज़ाइन कर दिया है हंगरिया के प्रेसिडेंट से, प्रेसिडेंट पद से, सॉरी पोस्ट से। हंगरी हंगेरी कैपिटल है बुडापेस्ट और करेंसी यहाँ चलती है फोरेंट, फोरेंट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ भी इंटरनेशनल है। North Korea launches cruise missiles. North Korea के लीडर हैं Kim Jong Un supervise the evaluation test firing of the new surface to sea missile Paektusan 6। इस मिसाइल का नाम क्या है? इस क्रूज मिसाइल का पेडासुरी 6। ये इनके लीडरशिप, इनके किम जोंग उन के सुपरविजन में की गई है टेस्ट फायरिंग, जिसका नाम है पेडासुरी 6। तो नॉर्थ कोरिया का कैपिटल है प्योंगयांग, थोड़ा इसका प्रोनाउंसिएशन अलग है, प्योंगयांग इनका कैपिटल है। और करेंसी यहाँ चलती है नॉर्थ कोरियन वॉन। ये बहुत ईजी है याद करना, नॉर्थ कोरियन वॉन नॉर्थ कोरिया की करेंसी है। आगे चलें तो फाइनली डोमेस्टिक न्यूज़ हमें मिलती है। Government doubles FCI authorised capital to rupees 21,000 crore in big boost to farm sector. Government ने एक अनाउंसमेंट करी है कि वो इंक्रीज़ कर रहा है authorised capital of the Food Corporation of India. वो किसका कैपिटल इंक्रीज़ कर रहा है? एफसीआई का, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया 10,000 से 21,000 कर रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़। इसमें ज़्यादा कुछ ध्यान रखने के लिए नहीं है, क्वेश्चन यही आ सकता है कि एफसीआई के बारे में कि 10,000 करोड़ था तो मतलब पहले अमाउंट क्या था, 21,000 अब हो गया है, तो या एफसीआई से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ सकता है। आगे बात करते हैं, Tamil Nadu government launches Thayumanavar scheme to remove poverty. ये उन्हीं की लैंग्वेज में है, तमिलियन लैंग्वेज में है। Thayumanavar scheme, Thayumanavar scheme to remove poverty. Tamil Nadu के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं थंगम थेनारसु, इन्होंने अनाउंसमेंट की है कि चीफ मिनिस्टर्स थयान Thayumanavar scheme to elevate poverty from the state over the next two years. यानी कि एक ऐसी स्कीम लॉन्च कर रहे हैं जो चीफ मिनिस्टर के अंदर आती है, जैसे पीएम रोज़गार योजना होती है वैसे ही सीएम थयुमार स्कीम है जो कि तमिलनाडु के फाइनेंस मिनिस्टर थंगम थेनारसु ने अनाउंस करी है। इससे इनका कहना है कि इस स्कीम से वो स्टेट की पॉवर्टी अगले दो साल में कम कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है Indian cricketer Shubman Gill named Punjab state icon to woo voters. State icon मतलब क्या, जैसे कि एम्बेसडर होते हैं वैसे ही स्टेट आइकन भी होते हैं। इन्हें क्यों चुना जाता है? क्योंकि अभी भी हमारे यहाँ पूरी जितनी आबादी है इंडिया की उतनी वोटिंग नहीं देती है वो, तो इनकरेज करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसे ब्रांड एम्बेसडर्स लाती है, ऐसे एड्स चलवाती है, जैसे कि आपने सुना होगा जनहित में जारी वाले एड्स जो होते हैं वो होते हैं वोटिंग के लिए। और वैसे भी इलेक्शन इस ईयर हैं तो ज़्यादा अवेयरनेस फैलाने के लिए जो भी करंट या ट्रेंडिंग में एक्टर या क्रिकेटर या जो भी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा होता है उसको ऐसा आइकन बनाया जाता है ताकि लोग उनसे इंस्पायर हों कि अच्छा ये वोटिंग की ऐड कर रहे हैं। ठीक है, अगली इससे पहले की बात करें तो earlier popular Punjabi singer Tarsem Jassar was also appointed as a state icon. आगे बढ़ते हैं। Financial assistance for rubber sector raised by 23% for financial year 24-25 and financial year 25-26। Rubber sector में रेस मिली है 23% की 24-25 और 25-26 फाइनेंशियल ईयर के लिए। आइए जानते हैं डिटेल में। The financial assistance for the rubber sector under the sustainable and inclusive development of natural rubber sector has been increased by 23% from rupees 576.41 crore to rupees 708.69 crore for the next two financial years. ये कौन से रबर सेक्टर, यानी कि रबर सेक्टर में जो ये है sustainable and inclusive development for natural rubber sector, उसको इंक्रीमेंट मिला है, इंक्रीज मिली है तेईस परसेंट की। इनका पहले अमाउंट था 576.41 करोड़, अब तेईस परसेंट के बाद हो गया है 708.69 करोड़। ये अगले दो साल के लिए ऐसा किया गया है।
To support the rubber industry, planting of rubber, rubber will be undertaken in 12,000 hectare in traditional areas during 24-25 and 25-26 uh, financial year with an outlay of rupees 43.50 crore, 50 crore. तो रबर इंडस्ट्री के uh, को और सपोर्ट करने के लिए रबर प्लांट्स उगाए जाएंगे जो कि 12,000 हेक्टेयर में उगाए जाने हैं इन दोनों साल, यानी 24-25 और 25-26, जिसका अमाउंट इन्होंने बताया है 43.50 crore. For this the rate of assistance has been increased, और इसके लिए ही रेट ऑफ असिस्टेंस इंक्रीज किया गया है 40,000 per hectare from the earlier rupees 50,000 per hectare. Twenty five sorry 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 मैंने गलत बता दिया। For this the rate of assistance has been increase to rupees 40,000 per hectare, यानी कि रेट ऑफ असिस्टेंस जो है वो इंक्रीज़ कर दिया गया, अब कर दिया है 40,000 पर हेक्टर, जो कि पहले था 25,000 पर हेक्टर। तो होप आपको इजीली समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। In a first Indian origin Australian senator Varun Ghosh takes oath on Bhagavad Gita. अब ये इंडियन ओरिजिन क्या होता है? क्योंकि इंडियन ओरिजिन होता है कि वो इंडियन में बॉर्न हुए हैं, उनके पास भले ही कहीं और के सिटीजनशिप हो या मिल गई हो, बट वो बॉर्न इंडियन हुए हैं, ठीक है। तो barrister Varun Ghosh became the first ever Indian born member of the Australian Parliament to take oath on Bhagavad Gita. तो बैरिस्टर वरुण घोष पहले बन जाते हैं। अगेन मैंने कहा कि जो फर्स्ट एवर आता है वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, तो इनका नाम आप रट लीजिए। फर्स्ट एवर हैं जो कि एक इंडियन बॉर्न मेंबर हैं और ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट में इन्होंने ओथ ली है। किस चीज़ की ओथ ली है? भगवत गीता की। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आज के लिए इतनी ही न्यूज़ थी, तो हम कल मिलेंगे और न्यूज़ के साथ। That was it for the video. Thank you.